पेंशन लेने वाले इस खबर को ध्यान से सुने। अगर आप जम्मू कश्मीर में रहते हैं तो आप पेंशन लेते हैं, चाहे वो आपकी अकेली पेंशन है यानी इंडिविजुअल पेंशन है या फैमिली पेंशन है, तो आप इस खबर को सुन लें कि अगर आपने Life Certificate जो है वो जमा नहीं करवाया तो आपको पेंशन नहीं मिलेगी। यानी आपको अक्टूबर महीने तक की अगर पेंशन मिल चुकी है, अगर आपको नवंबर और दिसंबर की पेंशन चाहिए तो अब आपको Life Certificate जो है वो जमा करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके बारे में जानकारी देने से पहले आप लोग ये ज़रूर जान लें कि आपकी पेंशन जो है वो बंद होने वाली है अगर आपने अब तक Life Certificate जो है वो जमा नहीं करवाया। अब मैं आप लोगों को बता दूं, जो ऑर्डर मेरे हाथ में है, इस ऑर्डर को पास किया है government of Jammu and Kashmir finance department ने, और इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि Life Certificate जमा कराने की जो आखिरी तारीख है वो है नवंबर की आखिरी महीना, यानी ये जो महीना चल रहा है इसी महीने में आपको कभी भी Life Certificate जो है वो जमा करवाना था। तो आप लोगों ने अगर नहीं करवाया तो अब गवर्नमेंट ने आपके लिए डेडलाइन को बढ़ा दिया है। गवर्नमेंट ने इस डेडलाइन को बढ़ाकर नवंबर के महीने से छब्बीस बारह दो हज़ार तेईस कर दिया है, यानी 26 दिसंबर 2023 से पहले पहले आपको Life Certificate जमा कराना है अगर आपको पेंशन पानी है। तो ऐसे में ना तो आपको नवंबर की पेंशन मिलेगी और ना ही आपको दिसंबर की पेंशन मिलेगी। सरकार ने पहले ही बहुत सारे आदेशों में और नोटिफिकेशन में ये कह दिया है कि जितने भी लोग पेंशन लेते हैं या आप लोग Family Pension लेते हैं, सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर के लोग, तो उन्हें Life Certificate डॉक्यूमेंट जमा कराना बहुत जरूरी है। अगर ये Life Certificate डॉक्यूमेंट आपके डॉक्यूमेंट से मिसिंग होता है तो आज तक आपने जितनी पेंशन ली है आपको उतनी ही पेंशन मिलेगी। उसके अलावा जो आगे की पेंशन मिलनी है, चाहे वो नवंबर है चाहे वो दिसंबर है, आप उसके हकदार नहीं होंगे। लेकिन अब मैं यहाँ पर आपको पढ़कर सुना दूं, आपको Life Certificate जो है वो ट्रेजरी में देना है। अगर आप ट्रेजरी में नहीं दे सकते तो आप बैंक में जाकर प्रोड्यूस कर सकते हैं कि ये आपका Life Certificate है और आपको साल में जो है वो एक बार देना पड़ता है। इसीलिए आपको एंडिंग नवंबर में देना था, लेकिन सरकार को लगा कि शायद लोगों तक ये खबर जो है वो पूरी नहीं पहुंची, इसलिए उन्होंने इस खबर को रिवाइज करके कह दिया कि हम जो है इसकी डेट बढ़ा रहे हैं। और फाइनेंस डिपार्टमेंट को कहा गया है कि जितने भी पेंशन लेने वाले लोग हैं, चाहे वो इंडिविजुअल अपनी पेंशन लेते हैं चाहे वो Family Pension लेते हैं, तो उन्हें आप कह दीजिएगा कि Life Certificate जमा करवा दें। जितने भी पेंशनर हैं नवंबर की आखिरी तारीख तक आप करवा सकते थे, लेकिन आपको बता दें कि लोगों तक ये जानकारी बहुत कम पहुंच पाई, इसलिए government of Jammu and Kashmir finance department ने इस तारीख को जो है वो 26 दिसंबर 2023 तक, यानी 26/12/2023 तक बढ़ा दिया और कहा गया कि आप चाहे इंडिविजुअल, चाहे आप अपनी पेंशन लेते हैं या आप Family Pension लेते हैं, आप भी जानते हैं Family Pension में क्या पेंशन है, चाहे जिसका बाप मर चुका है या माँ नहीं है तो उनकी अगर आपको पेंशन मिलती है तो ऐसे में जो Family Pensioner ये हो गए तो इन्हें भी ये डॉक्यूमेंट जमा करवाना बहुत जरूरी है।
आगे मैं आपको बता दूं कि जो Life Certificate है ये आपको बैंक या ट्रेजरी में देना है और 26/12/2023 के बाद आपको कोई भी एंटरटेन नहीं करेगा अगर आप Life Certificate लेकर जाएंगे। यानी 26/12/2023 के बाद अगर आपके पास Life Certificate होगा तो आपको किसी भी तरह की कोई पेंशन नहीं मिलेगी, क्योंकि आखिरी तारीख इतनी ही रखी गई है और ऑलरेडी इसे जो है 26 दिन बढ़ा दिया गया है। आगे आपको बता दें कि अगर आपको दिसंबर और नवंबर की पेंशन चाहिए उसके लिए आपको ये डॉक्यूमेंट लाना बहुत ज़रूरी है। उसी के बाद आपका पेंशन डिस्बर्सिंग अथॉरिटी जो है आपको पेंशन देगी और आपको बता दें अगर आपने नहीं जमा करवाया तो आपको नहीं मिलेगा। अब एक छोटी सी इंपॉर्टेंट जानकारी इसी अपडेट में है, जितने भी लोग पेंशन लेते हैं इंडिविजुअली या Family Pension लेते हैं, अगर उन्हें जो है प्रॉब्लम आ रही है, वो प्रॉब्लम क्या है कि आपका वहां पर वैलिड आधार नहीं है और Life Certificate नहीं है, इसीलिए आप अपना वैलिड आधार और Life Certificate जमा कराएं। और अगर आपको जो है ऑनलाइन भी जमा कराना है तो आप जा सकते हैं जीवन प्रमाण पोर्टल पर, यानी जीवन प्रमाण पोर्टल पर जाना है और इसकी जानकारी देते हैं Director General Accountants and Treasury Finance Department। इस ऑर्डर को जो है बाईस ग्यारह की दो हज़ार तेईस को निकाला गया था और कहा गया कि लोगों तक बहुत कम अवेयरनेस है, आप इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं। और बता दें आपको Director General Accounts and Treasury Finance Department की तरफ से इस ऑर्डर को ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचाएं ताकि लोगों की पेंशन जो है वो आसानी से निकल पाए। अगर आपने Life Certificate नहीं दिया तो आने वाले महीनों में आपको पेंशन जो है नहीं मिलेगी, चाहे आपकी पेंशन है चाहे Family Pension है।